JAN-JAN की आवाज GN BHARAT में आपका बहुत ही स्वागत है। और ब्रेकिंग न्यूज निकल के अभी सामने आ रहा है कि देश को, भारत को एक नया राष्ट्रपति मिल गया है। जी हाँ, राष्ट्रपति चुनाव जीता है एनडीए की साझा राष्ट्रपति उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू ने। द्रौपदी मुर्मू ने अच्छा खासा वोट के साथ यशवंत सिन्हा को हराया है, जो कि विपक्ष के साझा उम्मीदवार थे। ये बहुत बड़ी खबर है क्योंकि अब देश को पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति मिल रही है। जी हाँ, एक आदिवासी होकर इतने बड़े ओहदे, देश के सर्वोच्चम पद पर बैठना वाकई में बहुत बड़ी बात है, क्योंकि द्रौपदी मुर्मू जहां से आती है वो वो एरिया है, उनका गांव जो है उड़ीसा का एक बहुत छोटे तबके का गांव है और वहां पर एक बिजली पानी की व्यवस्था नहीं होती है। वहां से निकलकर आज द्रौपदी मुर्मू देश के सबसे हाईएस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल ओहदे पर वो बैठेगी, राष्ट्रपति पद पर बैठेगी, यानी भारत का अगला प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू होगी। आपको बताते चले कि रामनाथ कोविंद अपना कार्यकाल खत्म करेंगे और इनको पदभार सम, पदभार दिया जाएगा। इनका पद ग्रहण 25 जुलाई को होगा, दो चार दिन बाकी है। लेकिन हम आपको द्रौपदी मुर्मू के बारे में कुछ अनकही और अनसुनी बातें सुनाने वाले हैं। कुछ रोचक बात है अपने आप में ये महिला मुर्मू, द्रौपदी मुर्मू जो है वो कहीं ना कहीं हिम्मत की मिसाल है, क्योंकि 2009 में उनका एक बेटा का डेथ हो गया था, 2012 में दूसरे बेटे का डेथ हो गया था और इतना काफ़ी नहीं था कि 2014 में इनके पति भी चल बसे। आप समझ सकते हैं कि एक महिला के जीवन में उनका बच्चा या फिर उनका पति या उनका पूरा परिवार क्या मायने रखता है, लेकिन बच्चा, पति, सब कुछ अगर बैक टू बैक इस तरीके से देहांत हो जाए तो उस पर क्या बीत सकती है, ये आप भली भांति समझ सकते हैं। लेकिन इसके बावजूद द्रौपदी मुर्मू हार नहीं मान की, बल्कि वो ब्रह्म कुमारी से जुड़ी। या ब्रह्म कुमारी एक ऐसा संस्थान है जो दिमागी रूप से आपको काल्म करता है, अध्यात्म से जोड़ता है। अध्यात्म आध्यात्मिक एक ऑर्गेनाइजेशन है ब्रह्म कुमारी, वहां से वो जुड़ी, जिसका ऑफिस है माउंट आबू में राजस्थान के। वहां पे वो जाती थी, रेगुलर मेडिटेशन करती थी। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि इस उम्र में भी, चौसठ साल की द्रौपदी मुर्मू इस उम्र में भी वो सुबह तड़के साढ़े तीन बजे उठ जाती है। साढ़े तीन बजे उठने के बाद वो मेडिटेशन करती है, ध्यान करती है, योगा करती है। उन्होंने कहा कि मैंने आ, उनसे एक इंटरव्यू में ये भी आ, उनके जरिए कहा गया था कि मैंने राजयोग सीखा है और ये राजयोग मैं माउंट आबू जाके सीखा है और वही राजयोग के बदौलत इतना कुछ हो जाने के बाद भी मैं अपने आप को इतना कीप, इतना काल्म रखती हूँ, इतना शांत रखती हूँ और शांति से अपना पूरा जीवन आदिवासियों के वेल बीइंग के लिए, आदिवासियों के लिए मैंने समर्पित कर दिया है और आज यहाँ तक हूँ। इसके बाद आपको बताते चले कि सबसे पहले ये एक पार्षद थी, जी पार्षद के रूप में वो चुनी गई थी। इसके बाद वो एक शिक्षिका भी रही है अपने एरिया में, अपने स्कूल एरिया में, और इसके बाद वो जिला उपाध्यक्ष रही है बीजेपी की। तो बैक टू बैक उनका चुनावी सफर बहुत इंटरेस्टिंग रहा। बहुत छोटे या पार्षद से लेकर आज वो राष्ट्रपति पद तक का सफर जो है उन्होंने बखूबी तय किया है। पार्षद रहते हुए उन्होंने अपने गांव, अपने एरिया में बहुत बेहतरीन काम किया था, जिसके लिए उन्हें कई अवार्ड्स भी मिले। जब वो जिला उपाध्यक्ष रही तब भी बीजेपी को बहुत जीत दिलाई, इसके लिए भी बीजेपी की तरफ से इन्हें सम्मानित किया गया। इसके बाद उनको कई इंपॉर्टेंट, आपको बता दें कि ये वहाँ पे जो बीजेपी की गठबंधन में जो सरकार है उड़ीसा की बीजू दल, उनके साथ भी आ, वो जुड़ी रही और बहुत ऊंचे ओहदे यानी मंत्री पद पर वो रही है द्रौपदी मुर्मू। तो उड़ीसा में मंत्री पद पर भी रही है, लेकिन इसके बाद उनको झारखंड में राज्यपाल का पदभार संभाला गया। आपको बताते चले, द्रौपदी मुर्मू इकलौती ऐसी राज्यपाल है झारखंड की जिन्होंने पाँच साल नहीं बल्कि छः साल का कार्यकाल पूरा किया है राज्यपाल का, वो भी पूरा का पूरा बिना विवाद का। ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि आप अभी भी देख सकते हैं झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस है, लेकिन कहीं ना कहीं जनता उनसे थोड़ी नाराज रहती है, धरना हो जाता है उनके नाम पर। हाँ, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ विवाद hemant soren सरकार और रमेश बैस के बीच में रहता है। लेकिन द्रौपदी मुर्मू छह साल पूरा रही, लेकिन एक भी विवाद उनके पाले में नहीं आया, उनके खाते में नहीं आया। और साथ ही जब वो यहाँ पर झारखंड की राज्यपाल थी तो आदिवासियों के लिए बहुत मुखर रही है वो। वो सीधा hemant soren सरकार या फिर जो रघुवर सरकार था तो उनको इंस्ट्रक्शन देती थी, उनको आदेश देती थी कि आपको क्या करना है। स्पेशली जब महिला बाल महिला बच्चे आदिवासियों की जब मुद्दे आती थी तो ऐसा लगता था कि वो सारा कमान जो है वो खुद में ले लेती थी और खुद ऑर्डर देती थी सरकार को कि आपको कहाँ क्या कैसे क्या करना है। इसके साथ ही रांची यूनिवर्सिटी में उन्होंने एक पोर्टल भी आ, ये किया था, ऑनलाइन किया था, उन्हीं की पहल पे एक पोर्टल लॉन्च किया गया था जिसके थ्रू ऑनलाइन बच्चे आसानी से आवेदन प्राप्त कर सकते। तो इस तरीके से शिक्षा से लेकर और आदिवासियों के जन मुद्दे पर वो खुद जाती थी राज्यपाल होकर, खुद बातें सुनती थी। ऐसा लगता था जैसे सरकार का कोई मंत्री है और सरकार जो है वो आया है। तो राज्यपाल होते हुए जिस तरीके से सिर्फ उन्होंने राजभवन से निकल के झारखंड के जनजातियों के बीच में जाकर उनकी जो समस्याएं सुनी है, वहीं से लगता था कि आगे चलकर शायद उनको कोई और बहुत बड़ा पद मिल सकता है। और जैसा झारखंड वालों ने सोचा था आज वो सपना सच हो गया। साझा उम्मीदवार के तौर पर नरेंद्र मोदी ने इन पर बहुत भरोसा दिखाया था। जब वो रांची बीएनआर आई थी तो उन्होंने खुद ये बात कही थी कि जब मोदी, उन्होंने एक किस्सा भी सुनाया था कि मोदी ने, मोदी जी ने मुझे बुलाया और कहा कि आपको राष्ट्रपति उम्मीदवार चुना जा रहा है। तब जाकर उन्होंने कहा कि मुझे, मैं तो बहुत छोटी हूँ, मुझे आप चुन रहे हो, कौन मुझे सपोर्ट करेगा। तब जाकर मोदी जी ने कहा था मैं सपोर्ट करूंगा, देश का जनता सपोर्ट करेगा, हमारी पार्टी सपोर्ट करेगी, आप बस चुनौती स्वीकार करने के लिए तैयार रहिए। तो इन्होंने कहा कि मैं बहुत शॉक्ड हो गई कि मेरे जैसे इतने सिंपल महिला को राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार, मुझे यकीन नहीं हुआ। लेकिन जिस तरीके से मोदी जी ने मुझ पर भरोसा दिखाया तब मेरे अंदर भी कॉन्फिडेंट आया और मुझे लगा मैं ये काम कर सकती हूँ। और तब जाके मैं भी मानी और फिर पूरे इंडिया का टूर स्टार्ट किया वोट मांगने के लिए। और आज जो नतीजा निकल के सामने आया है वो वाकई चौंकाने वाला नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं पता था कि सारे पार्टी द्रौपदी जी को सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन अब ऑफिशियली ये चीज़ हो चुका है और देश को अगला आदिवासी, कहीं ना कहीं ये वुमेन एम्पावरमेंट का बहुत बड़ा, महिला सशक्तिकरण का बहुत बड़ा एग्जाम्पल है कि आज एक आदिवासी महिला, अनुसूचित जनजाति की महिला आज देश की सर्वोच्च पद, जिसको दलित कहते हैं, जिसको प्रताड़ित किया जाता है जिस कम्युनिटी को, आज वही कम्युनिटी की महिला देश की सबसे बड़ी पद पर बैठकर देश का इतिहास तो लिखेगी ही, साथ ही पूरे देश के लिए और पूरे वर्ल्ड के लिए देखा जाए तो बहुत गौरव की बात है। क्योंकि जब किसी ह्यूमन राइट्स का उल्लंघन होता है तो सिर्फ भारत देश ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में लोग अफेक्टेड होते हैं, क्योंकि आज ग्लोबलाइजेशन का जमाना है, हर एक चीज़ एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है। तो कहीं ना कहीं पूरी दुनिया के नज़र से भी देखा जाए तो एक बहुत खूबसूरत आज पहलू डेमोक्रेसी और लोकतंत्र का एक बहुत खूबसूरत पहलू देखने को मिल रहा है कि एक आदिवासी महिला देश के राष्ट्रपति पद पर बैठी है। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए GN bharat. मैं शिखा अपने सहयोगी राशिका बजाज के साथ। धन्यवाद।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।